WWE ने फिर से टीज कर दिया fiend ka WWE return. Hello friends, I am Wasim and you are watching WWE main points. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आज के WWE से जुड़ी अपडेट्स के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है भाई, चैनल को प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन को ऑल पे सेट कर देना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है WWE returns के बारे में। तो जेरो न्यूज जो कि WWE का काफी ट्रस्टेड सोर्स है, उसकी तरफ से रिपोर्ट निकल के सामने आ चुका है कि जो WWE है वो दो बहुत बड़े रिटर्न्स करने वाला है बहुत ही ज्यादा जल्दी, यानी कि बहुत जल्द हमें WWE में दो बहुत ही ज्यादा बड़े रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। और जेरो न्यूज का ये कहना है कि ये जो रिटर्न्स है ये लैंडस्केप को पूरा चेंज कर देंगे, यानी कि WWE को बिल्कुल अलग लेवल तक ले जाने वाले हैं ये दोनों रिटर्न। अब जहां तक मुझे लगता है एक तो the fiend Bray Wyatt का WWE return है और दूसरा पता नहीं अब किसका जो WWE return है, जिसकी वजह से जेरो न्यूज का ये कहना है कि ये दो रिटर्न पूरा WWE को चेंज करके रख देंगे। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में, देखते हैं कब होते हैं ये दोनों returns. I think Clash at the Castle का वो शो होने वाला है जिसमें the fiend Bray Wyatt का WWE return होने वाला है। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है Royal Rumble 2023 के Royal Rumble मैच के विनर के बारे में। तो रिपोर्ट निकल के सामने आ चुका है जो the American Nightmare Cody Rhodes है वो जीतने वाले हैं Royal Rumble 2023 के मेंस के Royal Rumble मैच को, और वो रसलमेनिया 39 में एक वर्ल्ड चैंपियनशिप मैच में होने वाले हैं। अब मैं पहले से आप लोगों को बता दूं, रसलमेनिया 39 के जो नाइट टू का मेन इवेंट होने वाला है वो होने वाला है Roman Reigns versus the Rock. तो रोमन वर्सेस द रॉक का मैच कंफर्म है और इस वक्त वर्ल्ड चैंपियनशिप्स किसके पास है, वो है the tribal chief Roman Reigns के पास। तो क्या Roman Reigns रेसलमेनिया 39 से पहले अपने चैंपियनशिप्स को हारने वाले हैं? ये बहुत ही बड़ा सवाल बन चुका है अब WWE में, क्योंकि अगर Cody Rhodes किसी वर्ल्ड चैंपियन को फेस करेगा रसलमेनिया में तो वर्ल्ड चैंपियनशिप्स दोनों इस वक्त रोमन के पास है और Roman Reigns the Rock का फेस करेंगे रसलमेनिया 39 में। तो मोस्ट लाइकली जो Roman Reigns है वो अपने चैंपियनशिप्स को बहुत जल्द हारने वाले हैं। मोस्ट लाइकली या तो फिर क्लैश एट the castle के शो में हारने वाले हैं Roman Reigns अपने चैंपियनशिप्स को, वरना जो सर्वाइवर सीरीज 2022 का शो होने वाला है वहां पर रोमन हारेंगे अपने चैंपियनशिप्स को अगेंस्ट कैरियन क्रॉस। तो क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? क्या आप लोग रोमन को हारते हुए देखना चाहोगे? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है the fiend Bray Wyatt के WWE return के बारे में। तो एक और बहुत ही बड़ा टीज ड्रॉप कर दिया WWE ने खुद fiend के return का। तो आज से दो साल पहले Roman Reigns ने समर स्लैम में return किया था और उसने अटैक किया था fiend और ब्रॉन स्ट्रोमैन पर। तो WWE on BT Sports का जो ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट है वो Roman Reigns के समर स्लैम return के दो पिक्चर्स ट्वीट करते हैं।
एक में तो सिर्फ Roman Reigns होते हैं, लेकिन दूसरे पिक्चर में Roman Reigns और the fiend होते हैं। अब ये बिल्कुल क्लियर चीज है भाई, the fiend को WWE ने अपने कंपनी से निकाल दिया है, फिर भी the fiend Bray Wyatt के पिक्चर्स को WWE tweet कर दिया। तो ये एक और बहुत ही बड़ा टीज है the fiend के WWE return का। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? मुझे लगता है अब बिल्कुल भी दूर नहीं है fiend का WWE return. अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है the youngest mister money in the bank Theory के बारे में। तो बहुत ही ज्यादा बैड न्यूज निकल के सामने आ चुका है Theory के बारे में। तो Johnny Gargano वर्सेस Theory का फ्यूड चल रहा है अब इस वक्त WWE में, लेकिन एक स्पेकुलेशन निकल के सामने आ चुका है जो कि बहुत ही ज्यादा नाराज कर सकता है Theory के फैंस को। तो माना ऐसा जा रहा है जो Johnny gargano है उसका मैच होने वाला है Theory के साथ MITB के लिए, यानी कि money in the bank briefcase के लिए। और यहाँ तक कि जो Johnny gargano है वो बीट करेंगे Theory को और उसके money in the bank briefcase को जीतने वाले हैं। अब मुझे नहीं लगता इससे बेकार चीज WWE में आज तक हुआ होगा, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी नहीं देखना है कि जो Johnny gargano है वो बीट करे Theory को। भाई Theory सच में WWE में एक बड़ा बड़ा सुपरस्टार दिखता है, लेकिन एक है Johnny gargano जो कि WWE में रिसेंटली आ चुके हैं, जिसे ज्यादातर WWE के फैंस जानते ही नहीं है। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? वैसे क्या आप लोग चाहेंगे Theory को बीट करे Johnny Gargano money in the bank briefcase के लिए? अपना ओपिनियन कमेंट्स में देते रहना। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि जुड़ी हुई है WWE Monday night Raw के एपिसोड के viewership के बारे में। तो इस वीक का मंडे नाइट रॉ का शो बहुत ही ज्यादा कमाल का था, क्योंकि मेन इवेंट में the rated R superstar Edge versus Damian Priest का मैच होता है और Johnny gargano का WWE return होता है और भी बहुत सारे कमाल के चीजें होते हैं मंडे नाइट रॉ के शो में। तो अटेंडेंस भी काफी कमाल का आया था क्योंकि चौदह हजार के आसपास फैंस आए थे, लेकिन viewership भी बहुत ही ज्यादा कमाल का निकल के सामने आ चुका है। तो जो मंडे नाइट रॉ के एपिसोड का viewership है वो है 2.01 मिलियंस और जो डेमोग्राफिक रेटिंग्स है वो है 0.55। तो क्या कहना है आप लोगों का मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के viewership के बारे में? मंडे नाइट रॉ के एपिसोड के viewership ने 2 मिलियन क्रॉस कर गया है। अगली स्टोरी के बारे में बात करेंगे जो कि आज की हमारी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी है, जो कि जुड़ी हुई है WWE Draft 2022 के बारे में। तो पहले माना ऐसा जा रहा था जो WWE Draft 2022 होने वाला है वो क्लैश एट the Castle के शो के बाद होने वाला है, लेकिन WWE ने इसे बहुत ही ज्यादा लंबे टाइम के लिए पोस्टपोन कर दिया, क्योंकि अब माना ऐसा जा रहा है जो WWE Draft होने वाला है वो रसलमेनिया 39 के भी बाद होने वाला है, यानी कि 2022 में कोई भी WWE Draft नहीं होने वाला है। सीधा अब रसलमेनिया 39 के बाद हमें एक WWE Draft देखने को मिलेगा। क्या कहना है आप लोगों का इसके बारे में? ये रहा आज की एक अपडेट्स वीडियो। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।